बच्चों, अब हम करेंगे अभ्यास मौखिक। चलिए बच्चों, हम मौखिक के प्रश्नों को करते हैं। सोचो और बताओ। बच्चों, इन प्रश्नों को आप लोग सोचेंगे और मुझे बताएंगे। क, कुछ खाने से पहले आप हाथ धोते हैं या नहीं? कुछ खाने से पहले बच्चों आप लोग हाथ धोते हैं या नहीं? हम्म, ये आप लोग मुझे बताएंगे, लेकिन कुछ भी खाने से पहले हमें हाथ धोना चाहिए, है ना। हमने पाठ में पढ़ा है ना कि गंदे हाथों से खाने से जो कीटाणु है भोजन के साथ हमारे पेट में चले जाते हैं, इसलिए कुछ भी खाने से पहले हमें क्या करना चाहिए? हाथ धोना चाहिए। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न ख, नाखूनों के बारे में करण की माँ ने उसे क्या बताया था? बच्चों ये भी आप लोग मुझे बताएंगे, नाखूनों के बारे में करण की माँ ने उसे क्या बताया था? हमने पाठ में पढ़ा है ना बच्चों कि उस करण की माँ ने बताया था कि हमें बढ़े हुए नाखूनों को हमेशा कट करके रखना चाहिए, क्योंकि बढ़े हुए नाखूनों में गंदगी भर जाती है और वो गंदगी भोजन के साथ हमारे पेट में चली जाती है और वो हमें क्या करती है, बीमार कर देती है। इसलिए हमें अपने नाखूनों को हमेशा कट करके रखना चाहिए। ओके बच्चों, चलिए बच्चों अब हम करते हैं लिखित। लिखित का प्रश्न पहला है, दिए गए वाक्यों में सही या गलत निशान लगाओ। बच्चों नीचे जो वाक्य दिए हुए हैं उसमें से जो वाक्य सही है उसमें हम सही का निशान लगाएंगे और जो वाक्य गलत है उसमें हम गलत का निशान लगाएंगे। क, करण खेलने के लिए तैयार हो रहा था। करण खेलने के लिए तैयार हो रहा था क्या बच्चों? हमने तो पाठ में पढ़ा है कि करण स्कूल जाने के लिए तैयार हो रहा था, तो ये वाक्य क्या है? गलत है, तो हमने गलत का निशान लगाया। अब देखते हैं बच्चों ख, बढ़े हुए नाखूनों में गंदगी भर जाती है। बच्चों अब आप लोग बताओ, क्या बढ़े हुए नाखूनों में गंदगी भर जाती है? हाँ, बढ़े हुए नाखूनों में गंदगी भर जाती है, तो हम इसमें लगाएंगे सही, क्योंकि ये वाक्य है सही। अब देखते हैं बच्चों प्रश्न दूसरा, दिए गए प्रश्नों के उत्तर कुछ शब्दों में लिखो। बच्चों यहाँ पे नीचे जो प्रश्न दिए हुए हैं उसके उत्तर हमें कुछ शब्दों में देने हैं। चलिए देखते हैं। क, करण कहाँ जाने के लिए तैयार हो रहा था? बच्चों करण कहाँ जाने के लिए तैयार हो रहा था? हमने पाठ में पढ़ा है कि करण स्कूल जाने के लिए तैयार हो रहा था, तो इसका उत्तर आएगा स्कूल। ख, खाने से पहले हमें क्या धोने चाहिए? बच्चों खाने से पहले हमें क्या धोना चाहिए? अपने हाथों को धोना चाहिए, तो इसका उत्तर आएगा हाथ। हमें अपने हाथ धोने चाहिए खाने से पहले।
बच्चों, अब हम करेंगे आगे। भाषा की दुनिया, संज्ञा शब्द। नाम वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं, जैसे रोहन, सीता, भालू। अब आप नाम वाले शब्दों पर गोला बनाओ। बच्चों, नाम वाले शब्दों को क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं, जैसे कि रोहन, सीता, भालू, है ना। अब हम नाम वाले शब्दों पर हमें गोला बनाना है। नीचे बहुत सारे शब्द दिए हुए हैं बच्चों, उन शब्दों में हमें नाम वाले शब्दों को ढूंढना है और गोला बनाना है। जैसे कि देखो यहाँ पर लगा हुआ है गोला करण में और जूते में। इसी प्रकार आप भी नीचे दिए शब्दों में से नाम वाले शब्दों को ढूंढेंगे और उसमें गोला बनाएंगे। ये आप लोगों का होमवर्क है बच्चों, क्योंकि मैंने आपको संज्ञा पढ़ाया है, ये आप लोग करेंगे। अब चलिए बच्चों देखते हैं आगे रचनात्मक। आओ कुछ नया करें। कौन सा काम आप पहले करेंगे? गोले में क्रम लिखकर बताओ। बच्चों, यहाँ पर चित्र दिए हुए हैं, इन चित्रों को देखना है और आपको बताना है कि आप कौन से काम पहले करेंगे और उसमें क्या लिखना है, नंबर लिखना है, है ना, क्रम से। देखिए बच्चों, यहाँ पर एक बच्ची का चित्र है, यहाँ पर लिखा है वन नंबर। बच्ची क्या कर रही है, खेल रही है, है ना, यहाँ पर वन नंबर लिखना है। अब बच्चों उस वो बच्ची खेलने के बाद, है ना, क्या करेगी, उस उस नम, उस क्रम में आप क्या लिखेंगे, सेकंड नंबर लिखेंगे। उसके बाद वो क्या करेगी, थर्ड नंबर लिखेंगे। उसके बाद वो क्या करेगी, फोर्थ नंबर लिखेंगे। ये भी आप लोगों का होमवर्क है, ये भी आप लोग करेंगे। ओके बच्चों।